नमस्ते दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? आशा करता हूं आप लोग बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों पटना हाई कोर्ट में पीए यानी पर्सनल असिस्टेंट की वैकेंसी आई हुई है। देखिए इस वैकेंसी के बारे में जिक्र हम करेंगे, कौन कौन भर सकता है, योग्यता क्या है, selection process क्या होने वाला है दोस्तों, ठीक है। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए दोस्तों, सबसे पहले पटना हाई कोर्ट में पर्सनल असिस्टेंट का ये भर्ती होने वाला है। पर्सनल असिस्टेंट की हिंदी में क्या बोलते हैं दोस्तों, शॉर्ट में तो पीए बोलते हैं, निजी सहायक बोलते हैं, ठीक है। इसमें टोटल पोस्ट मात्र 45 है। देखिए ज़्यादा बच्चे अप्लाई नहीं करते हैं तो इसमें कंपटीशन भी कम ही रहेगा। हालांकि दोस्तों दिन प्रतिदिन आपको पता है कि बेरोजगारी का क्या स्थिति है भारत में, तो अच्छा खासा तादाद में भी फॉर्म अप्लाई हो सकता है, ऐसे इसको इग्नोर नहीं किया जा सकता है। हो सकता है ज़्यादा भी फॉर्म अप्लाई कर दिया जाए, लेकिन दोस्तों आपको फॉर्म अप्लाई करना है क्योंकि इसमें फी एक भी रुपये नहीं लग रहा है। तो फी एक भी रुपये नहीं लग रहा है तो खुद से अप्लाई कर दीजिएगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है। देखिए इसमें दोस्तों अप्लाई डेट 15 अप्रैल से लेकर 5 मई तक है, अप्लाई कर दीजिएगा पहले ही दोस्तों, मई से 5 मई से पहले ही अप्लाई कर देना है आपको। एज दोस्तों आपका 5 मई 2022 से काउंट किया जाएगा, 18 से 37 साल आपका एज होगा, प्लस में आपका जो ओबीसी के 3 साल का छूट मिलता है, एससी एसटी का 5 साल का छूट मिलता है, वो आपको मिलेगा। तो एज में कोई दिक्कत की बात है नहीं। मिनिमम एज में प्रॉब्लम होता है, बहुत सारे बच्चों का एज होता ही नहीं है। जो एज काउंट किया जाएगा 5 मई 2022 तक 18 साल और मैक्सिमम जनरल कैंडिडेट का 37 साल एज होना चाहिए। प्लस में ओबीसी का 3 साल यानी 40 साल और एससी एसटी का 5 साल का होता है, 45 साल हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर योग्यता की बात करें तो आप ग्रेजुएट हैं किसी भी सब्जेक्ट से तो अप्लाई कर सकते हैं। देखिए ग्रेजुएशन के साथ साथ बहुत सारा इसमें मांग रहा है क्वालिफिकेशन, वो जानना आपके लिए जरूरी है, समझिएगा दोस्तों। देखिए इसमें फॉर्म कम अप्लाई इसलिए होगा क्योंकि इसमें जो योग्यता मांग रहा है बहुत कम बच्चों के पास होगा, ठीक है। लेकिन देखिए पहले समझ लीजिए, उसके बाद लेकिन इंतु किंतु परंतु करेंगे हम। देखिए योग्यता की बात करें तो ग्रेजुएशन साथ में दोस्तों आपका सर्टिफिकेट होना चाहिए इंग्लिश शॉर्ट हैंड, समझ लीजिए इंग्लिश शॉर्ट हैंड में आपका सर्टिफिकेट होना चाहिए। तो बहुत सारे बच्चे करते हैं शॉर्ट हैंड, ऑलरेडी मार्केट में जहाँ हम रहते हैं दोस्तों वहाँ पर देखते हैं कि अच्छा खासा तादाद में बच्चे शॉर्ट हैंड के प्रैक्टिस करते हैं, शॉर्ट हैंड के सर्टिफिकेट उनके पास होगा तो वो अप्लाई कर सकते हैं। साथ में दोस्तों इंग्लिश टाइपिंग का भी आपका होना चाहिए, ठीक है। समझिए कि 6 मंथ का कंप्यूटर डिप्लोमा या सर्टिफिकेट, कोई भी कंप्यूटर का आपके पास 6 महीने का कोर्स है तो अप्लाई कर सकते हैं। डीसीए है, डीसीए है, डीएफए है, बहुत सारा कोर्स होता है। 6 महीने का कोई भी कंप्यूटर का कोर्स आपने किया हुआ है तो आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर देखिएगा दोस्तों इंग्लिश शॉर्ट हैंड में आपका जो स्पीड मांग रहा है, ठीक है, अस्सी वर्ड अस्सी वर्ड दोस्तों पर मिनट, और इंग्लिश टाइपिंग का स्पीड होना चाहिए आपका 40 वर्ड पर मिनट, ठीक है। जिन बच्चों ने शॉर्ट हैंडिंग शॉर्ट हैंड किया है दोस्तों उनका स्पीड 80 वर्ड पर मिनट है और टाइपिंग टेस्ट 40 वर्ड पर मिनट है इंग्लिश का, तो वो बच्चे अप्लाई कर पाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर कंपटीशन इससे ही कम हो जाता है क्योंकि जो आपका क्वालिफिकेशन मांग रहा है, चलो ग्रेजुएशन तो हम मान के चलते हैं कि बहुत सारे बच्चे अप्लाई कर, बहुत सारे ग्रेजुएशन बच्चे किए हुए हैं, ठीक है। लेकिन दोस्तों शॉर्ट हैंड बहुत कम तादाद में बच्चे करते हैं। हज़ार अगर हम एग्जाम्पल लेते हैं, एक हज़ार में कितना बच्चे करते होंगे शॉर्ट हैंड, आप ही बताइएगा आपका कितना फ्रेंड ने शॉर्ट हैंड किया है। मेरे ख्याल से दस से भी ज़्यादा, दस से भी कम दोस्तों आपका शॉर्ट हैंड बच्चे करते हैं। तो शॉर्ट हैंड का कंपटीशन इसमें बहुत कम होने वाला है योग्यता, क्योंकि ऐसा मांग रहा है, तो आप अप्लाई जरूर करिएगा क्योंकि फी भी नहीं लग रहा है इसमें, ठीक है। selection process कैसे होगा समझिएगा। आपका शॉर्ट हैंड टाइपिंग होगा नब्बे परसेंट एक्यूरेसी के साथ, जो अस्सी वर्ड पर मिनट मांग रहा है दोस्तों उसमें नब्बे परसेंट एक्यूरेसी होना चाहिए, ठीक है। दस परसेंट गलती माफ चल जाएगा, लेकिन नब्बे परसेंट सही होना चाहिए। इंग्लिश टाइपिंग में नाइन्टी फाइव परसेंट एक्यूरेसी होना चाहिए आपका, ठीक है। देखिए इंग्लिश लैंग्वेज एंड ग्रामर का टेस्ट होगा, आपसे बेसिक से सवाल पूछे जाएंगे तो कोई दिक्कत की बात है नहीं, इसमें कोई फाइल नहीं होगा। साठ परसेंट इसमें मार्क्स होने चाहिए, ठीक है। तो आपसे कुछ टेस्ट कर लेगा, ठीक है, ग्रामर वगैरह के बारे में। कंप्यूटर एप्लीकेशन टेस्ट होगा, साठ परसेंट मार्क्स उसका होगा। तो मोबाइल में जो एप्लीकेशन होता है कंप्यूटर में मान के चलिए ऐसा वो एप्लीकेशन है, उसका खोलने का, बंद करने का, ओपन करने का, ये सब पूछा जाएगा। M S Word, M S Excel जो भी है, ये सब आपका टाइपिंग से रिलेटेड पूछा जाएगा। तो ये कोई दिक्कत की बात नहीं है, बेसिक सा है। जो कंप्यूटर चलाना जिनको आता है दोस्तों, जिन्होंने कोई भी कोर्स किया है हुआ है छः महीने का कोर्स, उनको तो बेसिक सा ये नॉलेज आता होगा। तो ये सब कोई डिग्री कोई है नहीं, ये आप आसानी से आप निकाल लीजिएगा। देखिए ओरल इंटरव्यू ये क्या होता है समझिएगा। देखिए मौखिक इंटरव्यू होगा। मौखिक इंटरव्यू कहने का मतलब क्या है, आपका डॉक्यूमेंट्स चेक किया जाएगा, डॉक्यूमेंट्स के बारे में पूछा जाएगा, जो जो डॉक्यूमेंट्स है वो बस। तो ओरल जो इंटरव्यू होता है उस कुछ उसमें दम होता नहीं है। तो मेन आपके पास क्या होना चाहिए दोस्तों, योग्यता ग्रेजुएशन के साथ में आपके पास शॉर्ट हैंड का सर्टिफिकेट और कंप्यूटर कोर्स का सर्टिफिकेट छः महीने का होना चाहिए, यही क्वालिफिकेशन है। बाकी आपका शॉर्ट हैंड और टाइपिंग तो मांग ही रहा है, ठीक है। और बाकी ये सब टेस्ट होगा, selection process ये रहने वाला है, ठीक है। शॉर्ट हैंड जो टाइपिंग होगा ये एक्यूरेसी है, और उसके अलावा दोस्तों इंग्लिश टाइपिंग का 95% का एक्यूरेसी है। ये सब दोस्तों आपको पूछा इंटरव्यू में हो सकते हैं तो ले लिया जाए कि आपका ग्रामर और लैंग्वेज का, इंग्लिश लैंग्वेज का टेस्ट हल्का फुल्का पूछ देगा, पूछ देगा इंग्लिश में what is your name, तो ये बेसिक सा थोड़ा मोटा आपसे पूछा जाएगा इंग्लिश में एक दो सवाल। कंप्यूटर एप्लीकेशन टेस्ट होगा, आपको जो सॉफ्टवेयर है, जो एप्लीकेशन है उसको ओपन और क्लोज करने आना आता होना चाहिए दोस्तों, ठीक है। ओरल इंटरव्यू के बारे में बता दिया, आपका डॉक्यूमेंट्स वगैरह के बारे में बेसिक से आपसे सवाल पूछा जाएगा। सैलरी क्या मिलेगी समझिएगा, इसमें तीस हज़ार पर मंथ सैलरी मिलेगी, तो अच्छा खासा सैलरी है दोस्तों, ठीक है। और पर्सनल असिस्टेंट पीए का मतलब दोस्तों आपको पता होगा, BIHAR में कोई भी पीए बनता हो और हाई कोर्ट में तो अच्छा खासा इनकम हो जाता है। और सैलरी भी आप देख लीजिए तीस हज़ार पर मंथ आपकी सैलरी होने वाली है, ठीक है। तो यही शॉर्ट इन्फॉर्मेशन आपको देना था। देखिए दोस्तों इसके अलावा BIHAR में बम्पर भर्ती आने वाली है, बहुत सारा भर्ती दोस्तों वेट कर रहे हैं आप लोग। देखिए बहुत सारे स्टूडेंट हमसे पूछ रहे हैं सर BIHAR में कौन कौन सा वैकेंसी आने वाला है नेक्स्ट इसी ईयर में दोस्तों छः महीने में कौन कौन सा वैकेंसी आने वाली है। हमने दोस्तों आपको बताया था एक वैकेंसी के बारे में, बी एस एस सी दोस्तों सी जी एल का, ठीक है, सी जी एल थ्री का वैकेंसी, वो वैकेंसी आ गया है, फॉर्म स्टार्ट हो गया, ठीक है, तो आप जाकर जरूर अप्लाई कर दीजिएगा। इसके अलावा टेन प्लस टू पर भी दोस्तों आपको BIHAR में वैकेंसी देखने को मिलेगी। टेन प्लस टू पे वैकेंसी जल्द ही आपको देखने को मिलेगी, दो महीने के पहले ही आ जाएगी, अगले महीने हो सकते हैं तो जो ये फॉर्म खत्म होगा उसके बाद, ठीक है। इसका लास्ट डेट दोस्तों मई तक है, ठीक है। उसके बाद अब, अब मई के बाद जून जुलाई तक ये फॉर्म आपको देखने को मिल जाएगा टेन प्लस टू वाला वैकेंसी। इसमें बारह हज़ार से ज़्यादा पद होगा, कितना होगा, बारह हज़ार से ज़्यादा पद होने वाला। इसके अलावा टेंथ पर भी दोस्तों ग्रुप डी की भी वैकेंसी आने वाली है, BIHAR ग्रुप डी की, जिसमें चपरासी का पोस्ट होता है, प्यून का पोस्ट होता है, वो चालीस हज़ार पद पर ये वैकेंसी आने वाली है। सारा का अपडेट हम प्रोवाइड करवाएंगे समय टू समय आपका, बस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिएगा। कोई भी सरकारी जॉब आता है या कोई नोटिफिकेशन आता है, ठीक, कोई न्यूज आता है पेपर कटिंग में, या कोई जो अफसर है या नीतीश कुमार के थ्रू जो जो इन्फॉर्मेशन मिलता है, मतलब नीतीश कुमार हमें डायरेक्ट थोड़ी देते हैं, जो पेपर में आता है, जो वो स्पीच देते हैं, वो उनके थ्रू हमें जो भी इन्फॉर्मेशन मिलता है हम कोशिश करते हैं आप लोगों को प्रोवाइड करवाने का। इसके अलावा जो स्टेट लेवल के एग्जाम तो हो गया, इसके अलावा जो सेंट्रल गवर्नमेंट के एग्जाम है, रेलवे है, एसएससी है, सारा का इन्फॉर्मेशन हमारे चैनल के माध्यम से प्रोवाइड करा जाता है। दोस्तों हमने एक टेलीग्राम, टेलीग्राम का ग्रुप भी बनाया है, जाकर नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ पर जाकर ज्वाइन जरूर कर लीजिएगा, वहाँ पर सबसे पहले अपडेट आपको मिलेगा। धन्यवाद।